फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं INGLE AND SONS और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे REFUND जो है ITR जब हम फाइल करते हैं उसके बाद हम REFUND का इंतज़ार करते हैं। छोटी सी दो चार बातों में सीखते हैं कि REFUND किस कंडीशन में जल्दी मिलता है और किस कंडीशन में देरी से मिलता है। जिनका REFUND दस हज़ार रुपये से नीचे है, इवन बारह हज़ार, तेरह हज़ार, चौदह, पंद्रह हज़ार रुपये तक भी अगर हो जाएगा तो वो एक चांसेस होता है कि बहुत जल्दी उस REFUND को आपको इश्यू कर दिया जाएगा। क्योंकि दस वैसे तो नियम तो ये है कि दस हज़ार रुपये तक के REFUND बहुत जल्दी रिलीज़ हो जाते हैं, ठीक है, और उससे ज़्यादा दस हज़ार रुपये से ज़्यादा अगर है तो फिर उन्हें देरी हो जाती है, REFUND मिलने में देरी हो जाती है। तो क्योंकि उनके जो प्रोसेस है या फिर उनका जो इन्वेस्टिगेशन है, एनालिसिस है, वो थोड़ा सा डीपली होता होगा, क्योंकि साढ़े बारह हज़ार रुपये तक टैक्स वैसे भी छूट है, तो इसलिए दस हज़ार साढ़े बारह हज़ार से तो नीचे है, इसलिए इनके ऊपर कोई नहीं, जल्दी ये इशू हो जाते हैं, ठीक है। और अगर आपने जून महीने के बाद ITR फाइल किया है, तकरीबन तकरीबन ITR-1 जो है वो जून महीने में से मई या जून में शुरू हो जाता है। तो किसी किसी डिपार्टमेंट में क्या होता है कि इस फॉर्म 16 ही जनरेट नहीं होता है बहुत जल्दी, तो इसलिए लेट से भरा जाता है। तो जून महीने से पहले जिन लोगों ने फाइल किया है ITR, उनका भी जल्दी आ जाता है। उसके बाद जो भरते हैं वो फिर ट्रैफिक ज़्यादा होने के कारण प्रोसेसिंग में बहुत देरी हो जाती है, ठीक है। तो कब नंबर आए पता नहीं, तो बहुत हमारा तो चार पाँच महीने लग जाते हैं। जितना लेट होगा ITR को मिलने में, जितनी भी देरी होगी उतने दिन का इंटरेस्ट गवर्नमेंट देती है छः परसेंट के हिसाब से। लेकिन इंटरेस्ट अप्रैल से नहीं होगा, ये अब इंटरेस्ट उसी दिन से होगा जिस दिन से हमने ITR को फाइल किया था। तो ये छः परसेंट के हिसाब से मिलता है, इसलिए किसी किसी को थोड़ा सा जितना फाइल किया है उससे ज़्यादा इंटरेस्ट REFUND मिलता है। ओके, और सौ रुपये से कम जिसका REFUND आ रहा है तो उनको भी नहीं मिलेगा, ठीक है। कहीं आपने ITR को फाइल किया है और सौ रुपये ही आपका REFUND बन रहा है तो वो सौ रुपये आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। क्योंकि सौ रुपये इतनी आ, मतलब INCOME TAX डिपार्टमेंट का ये कहना है कि सौ रुपये जो है वो किसी प्रोसेसिंग में ही उतना लग जाता है, या फिर आप अगली बार जब ITR फाइल करोगे या फिर टैक्स पे करोगे तो उसमें ये अमाउंट को एडजस्ट कर दिया जाएगा, ठीक है। तो इसलिए ये जो अमाउंट है ये भुगतान नहीं होगी। दूसरा ये है कि अगर आपने ITR फाइल करते समय कोई गलती की है, किसी भी कॉलम में गलती की है, जिन जिस कॉलम में फिलअप करना चाहिए था उस कॉलम में नहीं फिलअप किया है, और आजकल तो वैसे गलती तुरंत पता लग जाती है, ये तो कॉलम अभी ये तो नियम लागू नहीं होना चाहिए, लेकिन फिर भी ऐसी गलती जो कि फॉर एग्जांपल आपको एटीई लागू नहीं है, ठीक है, होम जो एजुकेशन लोन की धारा ही लागू नहीं है और आपने उसके अंदर भर दिया है, जितना भी अमाउंट भरना था डिडक्शन के लिए भर दिया है, तो ये जब प्रोसेसिंग होगा तब वहाँ पर एरर दिखाई देगी, क्योंकि आपको तो वो लागू ही नहीं है, आपने डॉक्यूमेंट में सब्जी सबमिट नहीं किए हैं और एटीई में आपने क्या किया है, REFUND के लिए अमाउंट डाल दिया है।
हाँ। पता नहीं बरस।
तो इस तरह की जो मिस्टेक्स होती है तो ये जब पता चलती है तो जो प्रोसेस सब में देरी हो जाती है और इन कारणों से भी REFUND मिलने में देरी हो जाती है। क्योंकि आजकल पोर्टल ऐसा है कि वहाँ पर गलती जो होती है हमसे, वो जो नॉर्मल जो गलती होती है, जो कि मतलब जो डॉक्यूमेंटेशन पूरा करने के लिए, जैसे कि मोबाइल नंबर नहीं डाला है, ईमेल आईडी नहीं डाली है, है ना, कॉन्टैक्ट डिटेल नहीं डाला है, अकाउंट नंबर नहीं डाला है, ये जो वाली जो गलती है वो तो नहीं रहेगी, ऑल द टाइम नहीं रहेगी, क्योंकि आप जब रिटर्न को सबमिट करोगे उसी टाइम पे बताएगा कि आपकी ये चीज़ छूट गई है, ये तो गलती नहीं रहती है। गलती वो है जो आप गलत फाइल हम लोग करते हैं, जैसे कि एटीसी में जितना डालना था उतना नहीं डाला, या एटीई में हमने नहीं डालना था उसमें भी डाल दिया, तो इस तरह से तो ये मिसमैच हो जाएगा और वहाँ से फिर प्रोसेस में देरी हो जाती है।
हाँ। पता नहीं बरस।
तो ये कुछ छोटे-मोटे कारण हैं जिनके कारण ITR मिलने में देरी होती है। तो ध्यान रखिएगा इन कारणों का, और अगर आप, आप INCOME TAX return को फाइल करते हैं तो इन जो छोटी-मोटी गलतियां हैं उनको ना करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, नमस्कार, टेक केयर।